हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी हुंडई क्रेटा और ये गाड़ी पानी में डूबी हुई थी। लगभग एक डेढ़ महीने तक Service center पे खड़ी रही थी, ऐसे ही पानी में डूबी हुई। पानी में डूबने की वजह से गंदी बहुत ज़्यादा हो गई। देख रहे हैं पानी के पूरे निशान जमा हो गए, सीट कवर से लेकर एवरी प्लास्टिक पार्ट जितने भी हैं। तो सारी गाड़ी को आज मैं क्लीन करूंगा और क्लीन ऐसा करूंगा जिससे कि Service center वाले भी देख के शायद शर्मा जाएं और कहेंगे कि हाँ ऐसी क्लीनिंग होनी चाहिए। गाड़ी की कंडीशन सब आपके सामने और इसके लिए जो मैं यूज़ करूंगा कुछ बहुत ज़्यादा महंगे प्रोडक्ट यूज़ नहीं करूंगा, होममेड सॉल्यूशन यूज़ करूंगा। होममेड सॉल्यूशन कैसे बनाना है वो भी आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में और इस गाड़ी को चमकता हुआ तो आप देख ही पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। गाड़ी जैसी है वो आपके सामने है। अब इसको क्लीन करने के लिए सबसे पहला हमारा काम होगा डीग्रीसर को यूज़ करना। डीग्रीसर कैसा यूज़ करेंगे हम, हम इसको बनाएंगे अपने पास। यह है पानी, पानी में मैंने लिया लाइजॉल, लाइजॉल के लगभग तीन कैप इसके अंदर मैं मिक्स कर दूंगा और थोड़ा सा डालूंगा इसके अंदर बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा एक डिसइंफेक्टर है और दूसरी चीज़ जहां स्मेल वगैरह भी आ रही हो तो आप इसको यूज़ करेंगे तो ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। सबसे पहला काम मेरा है जितने भी प्लास्टिक पार्ट, इन सारे पार्ट पे स्प्रे करना, थोड़ी देर छोड़ना और थोड़ी देर छोड़ने के बाद ब्रशिंग करना। जहां जहां पे भी पानी के निशान जमा है, पानी है, गंदगी है, सारी चीज़ एक साथ जमा रही और ये उसके बाद पार्ट सब बाहर निकाल के रखे हुए थे क्योंकि मैंने पूरी गाड़ी को खोल दिया था, पार्ट्स को एक जगह निकाल के रख दिया था, सारी चीज़ों को सुखाया है। उसके बाद गाड़ी जब तैयार हो गई है तब इसके अंदर मैंने फिट किया है। अब देखिए मैंने पूरी क्लीनिंग की, क्लीनिंग करने के बाद अब मैंने माइक्रोफाइबर टॉवल लिया और इससे इसको वाइप किया। जितने भी दाग धब्बे जो जमे हुए निशान थे, रेसिड्यू थे पानी के, वो सारे निकल गए। अब नंबर है हमारा सीट का। सीट की कंडीशन देख रहे हैं आप, ऐसी कंडीशन है कि इसको देख के गाड़ी के जो ऑनर हैं वो कह रहे थे साहब ये सीट कवर तो फाड़ के आप फेंक दीजिएगा, नया लगाऊंगा मैं। लेकिन मेरा तो मकसद ये होता है कि किसी भी चीज़ को रिस्टोर किया जाए, ज़रूरी नहीं कि हमको हर चीज़ फेंक के नई लेनी पड़े। आज मैं इसको भी चमकाऊंगा ऐसा बिल्कुल ब्रांड न्यू की तरह। यहाँ पे देखिए मैंने पूरी ब्रशिंग की और एवरी पॉइंट जहाँ पे स्टिचिंग है, मेन पॉइंट जो है सीट कवर में स्टिचिंग के, स्टिचिंग के जहाँ जहाँ पॉइंट है वहाँ पे गंदगी पूरी जमा है, वहाँ पे मैंने हटाने के लिए ब्रश का अच्छे से यूज़ किया। थोड़ी देर सॉल्यूशन को डाल के छोड़ा है और डालने के बाद फिर इसको मैं क्लीन कर रहा हूँ। क्लीन करने के लिए माइक्रोफाइबर टॉवल बेस्ट है यहाँ पे। अब देखिए मैंने क्या किया, पूरा इसको वाइप कर दिया। वाइप करने के बाद फिर एक स्टेप है, ऐसा नहीं कि अब ये क्लीनिंग हो जा रही है। क्लीनिंग करने में लगभग मुझे पूरा आधा दिन लगा है, तो आप लोग को देखेंगे तो मैं वैसे शॉर्ट करके दिखा रहा हूँ वीडियो, लेकिन फिर भी टाइम लगेगा इसमें। प्लास्टिक पार्ट्स में सीट के जो फाइबर के ये कवर हैं वो कवर, नीचे जो हैंडल है इसके नीचे जो गंदगी जमा है वो भी गंदगी हमको क्लीन करनी है, क्योंकि मेरा ये चैलेंज होगा उनको कि आप ढूंढ के मुझे दिखा दीजिए कि कहीं भी ऐसा आपको मार्क्स दिखता हो कि ये गाड़ी कभी पानी में डूबी थी, और पहचान के बताइए कि क्या ये वही गाड़ी है जिसको आपने कह दिया था कि ये गाड़ी टोटल लॉस है, स्क्रैप हो गई है, अब ये नहीं बन सकती। फिलहाल जैसा भी होगा वो सामने जब Service center पे लेके चलेंगे तो वो भी दिखाऊंगा उनका क्या रिएक्शन रहता है इस गाड़ी को देखने के बाद।
डिटेलिंग बहुत अच्छे से मैं कर रहा हूँ। एवरी पार्ट्स, एक एक चीज़, हर चीज़ को बनाए हुए अपने होममेड सोल्यूशन से साफ कर रहा हूँ। और ये जो आप आर्मरेस्ट देख रहे हैं, आर्मरेस्ट की कंडीशन ऐसी थी कि इसके ऊपर फफूंद लगी हुई थी, पूरी पूरी फफूंद से एक लेयर सी बन गई थी और वो सारी लेयर को हमने डाइल्यूट किया किसके साथ, अपने इस क्लीनर के साथ। वेंट, एसी वेंट जितने भी हैं, एसी वेंट को भी हम ब्रशिंग करेंगे अच्छे से। जितनी भी गंदगी है इसके अंदर वो एक भी नहीं रहनी चाहिए। और लेकिन ये जो अभी स्टेप देख रहे हैं ना आप, ये फर्स्ट स्टेप है अभी, जिसको करने के बाद सीट की कंडीशन कुछ ऐसी हो गई। पूरी सीट मैंने क्लीन कर ली, लेकिन अभी इसके बाद और भी स्टेप बाकी हैं जो हमें इसके ऊपर करने हैं। ये जो आप देख रहे हैं माउंट कवर्स, इन कवर्स को भी क्लीन करूंगा। छोटे-छोटे प्लास्टिक पार्ट जो रह जाते हैं, जिनको देख के कुछ ढूंढ पाए कोई कि हाँ ऐसा हो सकता है, तो वो एक भी पॉइंट नहीं छोड़ना है। यहाँ तक कि देख रहे हैं आप एक्सीलेटर पेडल, ब्रेक पेडल, इन सारी चीज़ों को क्लीन कर रहा हूँ। कोशिश मेरी ये है कि बिल्कुल ब्रांड न्यू की तरह इसको मैं चमका के रखूँ। और ये जो कप होल्डर्स है, इन कप होल्डर्स को भी मैंने क्लीन किया, पानी के निशान थे क्योंकि जमा हुआ था। गियर लीवर का ये जो कवर देख रहे हैं, ये कवर बिल्कुल ख़राब जैसा हो चुका था, लेकिन अभी बिल्कुल मैं इसको क्लीन करूंगा। क्लीन करने के बाद जो स्टेप आएगा वो इसका मेन स्टेप होगा। पूरा इसको क्लीन किया, माइक्रोफाइबर टॉवल लिया और इसको वाइप कर दिया। माइक्रोफाइबर टॉवल यहाँ पे एक मेन रोल प्ले करता है क्लीनिंग के लिए। गियर लीवर जो इसका पकड़ते हैं हम लोग जहाँ पे इसका ग्रिप, इसके ऊपर हमारी गंदगी जमा हो जाती है, तो उस गंदगी को भी मैं क्लीन करूंगा इस तरह से। अब आता है हमारा डैशबोर्ड। डैशबोर्ड के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ थ्री एम का इंटीरियर क्लीनर। मेरे पास था थोड़ा सा बचा हुआ, तो मुझे लगा कि चलो मैं इसको यहाँ यूज़ कर लेता हूँ। अदरवाइज डैशबोर्ड को भी मैं अपने, अ, सोल्यूशन से क्लीन कर सकता था, कोई इशू ऐसा था नहीं। या फिर ऐसा कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर सकता था जो मेरे पास प्रमोशन के लिए आए थे, और एक नहीं कम से कम होंगे तो पचास होंगे ऐसे प्रोडक्ट जो मेरे पास आए थे, लेकिन मैंने उनको रिटर्न कर दिया, यूज़ करके नहीं दिखाया। क्यों? क्योंकि जब मैं उन चीज़ों से सेटिस्फाइड नहीं हुआ, मुझे नहीं लगा कि यार ये प्रोडक्ट मैं यूज़ करूं या फिर मैं किसी को बोलूं ऐसा, तो पैसे के लिए, प्रमोशन के लिए उन चीज़ों को बोलना मैं सही नहीं समझता। अभी जो प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रहा हूँ मार्केट से परचेज़ किया हुआ है, ये है थ्री एम डैशबोर्ड ड्रेसर, और इसको मैंने परचेज़ किया था चार सौ कुछ रुपए के आसपास था, ये अमेज़ोन से लिया था। चार सौ दो रुपये की इसकी एम आर पी है। अब हमको चाहिए एक स्पंज का टुकड़ा जिस पे हम ये डैशबोर्ड ड्रेसर को लगाएंगे और पूरी सीट पे अप्लाई करेंगे। इस ड्रेसर को हम कहाँ कहाँ लगा सकते हैं? इसको लगा सकते हैं हम लेदर पे, यानी कि जो सीट कवर है लेदर कवर पे लगा सकते हैं, प्लस साथ साथ प्लास्टिक पार्ट्स, प्लास्टिक के जो भी पार्ट्स हैं वहाँ इसको अप्लाई कर सकते हैं, रबर के जो पार्ट्स हैं उन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इसके दो स्टेप हैं। पहला स्टेप मैं आपको दिखा रहा हूँ, पहले आपको पूरे पे ये अप्लाई करना है अच्छे से। अब देख लीजिए इसका हालत और उसकी हालत, दोनों में डिफरेंस आपको पता चल रहा होगा। और इसके बाद प्लास्टिक पार्ट, प्लास्टिक पार्ट पे भी लगाएंगे हम, जितने भी हमारे नीचे के पार्ट्स हैं, ऊपर के पार्ट्स हैं, हर चीज़ पे। इवन डैशबोर्ड पे भी इसको हम अप्लाई करेंगे, क्योंकि इसका नाम ही है डैशबोर्ड ड्रेसर, तो डैशबोर्ड पे इसको अप्लाई करेंगे या इस तरह से। स्पंज का टुकड़ा थोड़ा सा मैंने साफ़ कर लिया और साफ़ करने के बाद यहाँ अप्लाई कर देंगे। सेम वैसा ही है जैसे हम लोग डैशबोर्ड पॉलिश यूज़ करते हैं, लगभग वैसा ही समझ सकते हैं, लेकिन इसके इफेक्ट थोड़े से अलग हैं, वो आप लोग जब यूज़ करेंगे तो समझ जाएंगे। और इस वीडियो में भी आपको अभी दिखा दूंगा एंड में कैसा इसका इफेक्ट आता है। पूरे पे अप्लाई किया, अच्छे से अप्लाई किया। अप्लाई करने के बाद थोड़ी देर इसको छोड़ना होगा। देखिए पूरा मैं लगा रहा हूँ और कलर इसका बिल्कुल चेंज होता जा रहा है। थोड़ी देर छोड़ देंगे बिल्कुल वैसे ही सेट होने के लिए। इतनी देर में मैं क्या करूँगा, जितने भी हमारे पार्ट्स हैं, जैसे कि सेंटर कंसोल हो गया, गियर लीवर का कवर है, ये लेदर कवर है, तो इसके ऊपर भी लगाऊंगा। इवन जितने भी मतलब पार्ट्स मैंने क्लीन किए हुए हैं हमारे जो Homemade Cleaner से, उन सब के ऊपर ये अप्लाई करूंगा। लगाते समय थोड़ा सा ये ध्यान रखना होता है कि जब आप अप्लाई कर रहे हैं तो थोड़ा सा इसके ऊपर प्रेशर दीजिए। प्रेशर देंगे तो जितने भी आपको गहरे निशान दिख रहे हैं, स्टिचिंग के निशान है जहाँ पे कि नहीं पहुँच पा रहा है, ये वहाँ तक पहुँचेगा। जैसे कि ये देखिए डोर है, इसको भी थोड़ा सा दबा के करेंगे तो अंदर तक पहुँचेगा ये अच्छे से। अब इसको करना है हमको वाइप। वाइप करने के लिए सॉफ्ट पन का माइक्रोफाइबर टॉवल यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, हाई जीएसएम का। और अब इसको अच्छे से वाइप करना है। वाइप करने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ प्रेशर लगाने की ज़रूरत नहीं है, माइक्रोफाइबर टॉवल अपने आप अपना काम कर देता है। और मैं मोस्टली सॉफ्ट पन के ही माइक्रोफाइबर टॉवल यूज़ करता हूँ, क्योंकि इनकी क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। मैं देखता हूँ कि एक एक टॉवल बिल्कुल मतलब जितना जीएसएम लिखा है उतने जीएसएम में आपको मिलेगा ही मिलेगा। वाइप करने के बाद आप देखेंगे कि आपको एकदम सॉफ्ट फीलिंग आएगी इसके बाद, और शाइनिंग और ज़्यादा बढ़ेगी। मतलब जितना भी आप वाइप कर रहे हैं आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैंने पॉलिश हटा दी, लेकिन हटाई नहीं, आपने इसको और ज़्यादा शाइनी बना दिया, शाइनिंग अच्छी आ जाती है। और इसके बाद एक स्टेप जो आपको करना होता है, अब ये जो टॉवल है जिससे मैंने पूरी गाड़ी को वाइप किया और इससे पहले जिसको क्लीन किया था, सारे टॉवल को क्लीन करके रख लूंगा, रीयूजेबल है, दोबारा काम में आएंगे। और अभी देखिए गाड़ी बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर ली मैंने, वाइप भी कर दी, एक एक पार्ट्स इसके चमक रहे हैं जैसे कि ब्रांड न्यू चमक रहे होते हैं। गाड़ी ऑलमोस्ट पूरी तरह से तैयार हो चुकी है, रोड पे चल भी रही है। लेकिन हाँ, अब एक चीज़ बाकी है, Service center का रिएक्शन देखना। Service center पे जब ये गाड़ी जाएगी तो वो रिएक्शन भी रिकॉर्ड करूंगा और आप वो आने वाली वीडियोस में देख भी पाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, लेकिन ये वीडियो रिकॉर्ड करने में और काम करने में काफ़ी मेहनत लगी। लाइक करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.